जैम आता दी दोस्तों मैं रोसनी सुकला एस्टोलोजी एंड पास्तु एक्सपर्ट आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ एस्टो रोसनी यूटूब चैनल पर दोस्तों हम सभी की इच्छा होती है कि हमारा अपना खुद का घर हो घर चाहे छोटा हो या बड़ा पर अपना हो यही भाव सभी के मन में आता है अगर आप भी किराय के मकान में रहते हैं और आपका अपना खुद का मकान बनने का सपना पूरा नहीं हो रहा है तो मैंने एक वीडियो बनाया था जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद है उस वीडियो को देखकर आप को छुपाय कर सकते हैं जिससे बहुत ही जल्दी आपका अपना मकान बनने की इस्थितियां बन जाएंगी लेकिन बहुत बार खुद का मकान बन जाने के बाद जीवन में परिसानियां बढ़ने लगती हैं इसका एक कारण होता है मकान का निर्माड गलत महिने में सुरू करना दरसल हम जैसे ही इस काबिल हो जाते हैं की मकान बनवा सके हम मकान का निर्माड सुरू करवा देते हैं पर अगर गलत महिने में निर्माड सुरू होता है तो अंजाने में ही हम अपने दुर्भाग को भी निमंतरंड दे देते हैं जी हाँ दोस्तों अगर आप गलत महीने में मकान का निर्मार्ट सुरू करते हैं तो जीवन में बहुत से कश्ट आते हैं जबकि सही महीने में मकान का निर्मार्ट सुरू करने पर हमें लाप की प्राप्ति होती है तो आज मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से बताऊंगी कि आपको किन किन महिनों में ग्रह का निर्मार सुरू करना चाहिए और किन महिनों में भूल कर भी मकान का निर्मार सुरू नहीं करवाना चाहिए सबसे पहले बात करते हैं चैत के महने की सनातन धर्म में चैत के महने से नव वर्स की सुरुवात होती है लेकिन चैत के महने में घर का निर्माड सुरू नहीं करना चाहिए इस महने में घर का निर्माड सुरू करना अच्छा नहीं माना जाता है अगर इस महने में निर्माड क सुरू किया जाता है तो सोप और परिसानिया उत्पन होती है इसलिए चैत के महिने में घर का निर्मार्ण सुरू ना करें अब बात करते हैं दूसरे महिने बैसाक की बैसाक के महिने में घर का निर्मार्ण करना बहुत सुप माना जाता है अगर इस महिने में ग्रह निर्मार् गर में रहने वाले लोगों को आर्थिक लाब होता है ऐसे घरों में माता लच्मी सदा के लिए वास करती हैं अब बात करेंगे तीसरे महिने यनी की जेश्ट मास्की जेश्ट का महिना मकान का निर्मार करने के लिए सुब नहीं माना जाता है इस महिने में घर का निर्मार सु प्राप्त होते हैं इसलिए जेश्ट मास में घर का निर्मार सुरू करने से बचना चाहिए चलिए अब बात करते हैं वर्स के चौते महीने असाड की असाड का महीना मकान के निर्मार के लिए अच्छा नहीं माना जाता है इस महीने में भी निर्मार कार सुरू करने से फल प्राप्थ होते हैं और आर्थी खानी भी उठानी पड़ती है अब बात करते हैं सुर्वन यनिकी सावन के महिने की वर्ष का पांचमा महिना सावन का महिना मकान का निर्माड शुरू करने के लिए अतियंत सुब माना जाता है सावन के महिने में ग्रह निर्माड शुरू करने से इस घर में रहने वाले लोगों का भाग गोदय हो जाता है और जीवन भर धन धन की प्राप्ती होती है अब बात करेंगे छेटे महिने यनिकी भात्रपत की जिसे आम भासा में भादों का महिना भी बोला जाता है तो दोस्तों भादों के महिने में अगर आप मकान का निर्मार्ट सुरू करते हैं तो ये अत्यंत सुफल देने वाला होता है, दरिदरता का नास होता है, इश्ट मित्रों का सहयोग मिलता है और धन बैबाव पड़ता है चलिए अब बात करते हैं अश्विन मास की, साल के इस सात्मे महिने में हमें ग्रह निर्मार्ट सुरू करने से बचना चाहिए, अगर इस महिने में हम घर का निर्मार्ट कार सुरू करते हैं तो ग्रह स्वामी को पत्नी संबंदी कष्ट मिलते हैं और धन संबंदी परेसानिया भी देखने को मिलती हैं अब बात करते हैं वर्ष के आठवे महीने कार्तिक की कार्तिक के महीने में घर का निर्मार कार सुरू कर सकते हैं इससे कोई विसेस अच्छे या बुरे फल प्राप्त नहीं होते हैं आपका जीवन सामान रूप से चलता रहता है मतलब मेहनत करने पर ताब होता है और गलत फैसलों से नुकसान भी हो सकता है इसके बाद बात करेंगे साल के नवे महिने मार्ग सिस की मार्ग सिस मास में भी घर का निर्मार शुरू कर सकते हैं इस महिने में गरह निर्मार शुरू करने से अच्छे फल प्राप्त होते हैं और परिवार में प्रेम और सदभाव बढ़ता है दोस्तों बात करते हैं पोस माह की तो वर्ष्ट के दसमे महिने पोस में भूल कर भी घर का निर्माण सुरू नहीं करना चाहिए अगर इस महिने ग्रह निर्माण आरंब किया जाता है तो घर बन जाने के बाद ऐसे घरों में चोरिया होने लगती हैं घर में रहने वाले लोग बीमारियों से पीडित रहते हैं उन्हें कष्ट की प्राप्ती होती है और जीवन नार्की बन जाता है अब बात करते हैं वर्ष्ट के ग्यारमे महिने माग की माग के महिने में हमको ग्रह निर्माण आरंब नहीं करना चाहिए ऐसे घरों में आग लगने का डर बना रहता है और घर में रहने वाले लोगों को धन संबंदी परेसानियों से जीवन भर जूझना पड़ता है इसलिए माग के महिने में घर का निर्माण शुरू नहीं करना चाहिए अब आपको बताते हैं कि साल के आखरी महिने यनि कि फागुन के महिने में ग्रह निर्माण शुरू करते हैं तो मंगल ही मंगल होता है आनंद ही आनंद होता है और जीवन में हर प्रकार के सुक के लिए ठागुन के महिने में मकान का निर्माण शुरू करना चाहिए ऐसे घरों में रहने वाले लोग जीवन भर आनंद पूरवक रहते हैं तो कुल मि जाकर अब आप समझ गए होंगे की चैत, जेश्ट, असाड, अस्विन, पॉस और मांग्र के महिने में घर का निर्माड कर सुरू नहीं करना चाहिए जबकि बैसाक, सावन, भादो, मार्गसीस और फागुन के महिनों में मकान निर्माड सुरू करना सुपफल दायक होता है इसके अलावा कार्तिक के महिने में मकान निर्माड सुरू करना सामन फल देने वाला होता है तो दोस्तों आप जब भी मकान का निर्मार कराने का विचार करें तो इन महिनों का ध्यान जरूर रखें साथ ही इस वीडियो को अपने दोस्तों को भी जरूर शेयर करें उम्मीद है कि आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी तो इस वीडियो को लाइक कीजिए माता लच्मी की करपा प्राप्त करने के लिए कमेंट में जैमा महालच्मी लिखिए साथ ही चैनल पर नए हो तो प्लीज इसे अभी सस्क्राइब कर लीजिए जिससे आपको हमारे चैनल की प्रानी और आने वाली वीडियो देखने को मिलती रहे फिर मिलते हैं किसी नए वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार इश्वर करें आपका दिन सुभो